तो बच्चों आज हम सॉल्व करेंगे class tenth के लिए प्रोवाइड किए गए मैथ की रिवीजन worksheet को, जो कि आज की डेट के लिए है, दोनों मीडियम में एक साथ। चैप्टर एट से है, मोस्ट इम्पोर्टेंट है, अच्छे से प्रैक्टिस करो। साथ में सभी worksheet असेसमेंट का सॉल्यूशन अपलोड है दोनों मीडियम में, कमेंट में लिंक मिलेगी, देख लो। साथ में mid term paper, pre board paper, last year के mid term, pre board, practice paper सबके सॉल्यूशन मिल जाएंगे दोनों शिफ्ट के। कमेंट में लिंक मिलेगी, ओपन करके आप अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हो। तो कमेंट को चेक कर लेना। क्वेश्चन पे आ जाओ। Question one, five sine square ninety degree minus two cos square zero degree का मान है। इंग्लिश में देखो question, the value of five sine square ninety degree minus two cos square zero degree is. Solution answer one, question लिखा गया फाइव पर फाइव साइन नाइन्टी डिग्री की वैल्यू वन, स्क्वायर कर दो, माइनस टू पे टू, कॉस जीरो डिग्री की वैल्यू वन, स्क्वायर पर स्क्वायर कर दो। इसे सॉल्व करोगे फाइव मिलेगा, इसे टू माइनस करोगे थ्री मिलेगा। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा क्वेश्चन वन में। अगला question, question number two, the value of two sine square thirty plus three tan square sixty degree minus cos square forty five degree is. Hindi में क्वेश्चन देखो, सेम क्वेश्चन है, का मान है। सॉल्यूशन देखो, आंसर टू, क्वेश्चन लिखा गया, यहाँ पर आप स्क्वायर लगा लेना, कोस स्क्वायर फोर्टी फाइव है, ध्यान रखना। टू पे two sine thirty one upon में टू स्क्वायर लगा दिया, प्लस थ्री पे थ्री टेन साठ रूट थ्री स्क्वायर लगा दिया, कॉस पैंतालीस की वैल्यू वन अपॉन में रूट टू स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दिया। यहाँ पर आप स्क्वायर लगा लेना, ठीक है, कॉस स्क्वायर फोर्टी फाइव है, ये चीज़ ध्यान में रखना। क्लियर है। आगे देखो, इसे सॉल्व करोगे टू इंटू वन अपॉन में फोर आएगा, ये थ्री इसका स्क्वायर करोगे root three into root three मतलब आपको थ्री मिलेगा, लिखा गया। इसका स्क्वायर करोगे वन अपॉन में root two into one upon में रूट टू, वन अपॉन में टू आएगा, ठीक है, लिखा गया। क्लियर है। अब आगे देखो, टू टू जा फोर, वन अपॉन टू आ गया, ये थ्री थ्री जा नाइन, वन अपॉन टू। अब ध्यान से देखो, ये प्लस का ये माइनस का कट गया, नाइन बचा, ये आपका आंसर है, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। यहाँ पर आप कॉस स्क्वायर फोर्टी फाइव कर लेना, ध्यान रखना। ओके, क्वेश्चन थर्ड देखो, question third, sine thirty degree plus cos thirty degree minus sine sixty degree plus cos sixty degree equal किसके बराबर है। इंग्लिश में भी सेम क्वेश्चन है, ठीक है। सॉल्यूशन देखो, आंसर थर्ड क्वेश्चन यहाँ पर लिखा गया। अगर आपको जैसे साइन थर्टी कॉस थर्टी ये वैल्यू याद करना है तो मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखा, आप उंगली के माध्यम से ही सब वैल्यू याद कर लोगे अच्छे से। कमेंट में लिंक मिलेगी, देख लो या फिर चैनल पर विजिट कर लो, ठीक है। अच्छे से आपको रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो वीडियो आप देख लेना। तो साइन तीस की वैल्यू एक बटे दो प्लस कॉस तीस की रूट तीन बटे दो माइनस साइन साठ रूट तीन बटे दो कॉस साठ की वैल्यू एक बटे दो, वैल्यू ही रखना है। ये सेम लिख लो, माइनस अंदर का निशान बदल जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। अब देखो ध्यान से, वन अपॉइंट टू प्लस का माइनस का कट गया, root three upon two plus का माइनस का कट गया, जीरो मिल गया, आंसर बी ऑप्शन राइट हो गया। अगला question, question four, the value of tan thirty degree upon में कॉट सिक्सटी डिग्री is. Hindi में क्वेश्चन देख लो, सेम है। टेन तीस डिग्री बटे में कॉट साठ डिग्री का मान ज्ञात करना। सॉल्यूशन आंसर फोर क्वेश्चन लिखा गया, टेन तीस की वैल्यू एक बटे में रूट तीन, कॉट साठ की वैल्यू एक बटे में रूट तीन, ठीक है। एक बटे में रूट तीन लिखा गया और ये डिवाइड जो है ये मल्टीप्लाई में हो जाएगा, ये नंबर पलट जाएगा, रूट तीन ऊपर एक नीचे, रूट तीन से रूट तीन कट हो गया, आपको वन मिल जाएगा, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर में। अगला क्वेश्चन,
अगला क्वेश्चन नंबर फाइव है, त्रिभुज ए बी सी में बी समकोण है तथा ए बी बराबर चौबीस, बी सी बराबर सात सेंटीमीटर है, टेन सी का मान है। इंग्लिश में in triangle A B C right angled at B, A B equal twenty four, B C equal seven, then the value of tan C is. Solution देखो।
आंसर नंबर फाइव, ये ट्रायंगल हो गया ए बी सी, क्लियर है। बी क्या है, समकोण है यानी कि नाइन्टी डिग्री है। ए बी दिया ट्वेंटी फोर लिख दिया, बी सी दिया सेवन लिख दिया। अब ध्यान से देखो, हमको निकालना है टेन सी, तो सबसे पहले टेन का फॉर्मूला सोचो, पी बाई बी होता है यानी परपेंडिकुलर बाई बेस, हिंदी में लिखोगे लंब बटे आधार, ठीक है। तो टेन सी, सी एंगल के अकॉर्डिंग आपको देखना है, तो सी के अकॉर्डिंग जस्ट सामने लंब होगा यानी कि ये पी होगा आपका और ये आपका बी यानी बेस होगा। तो वैल्यू पुट कर दो, ट्वेंटी फोर पी है, बेस सेवन है, ट्वेंटी फोर अपॉन में सेवन, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अब कुछ बच्चे जिनको समझ नहीं आएगा वो क्या करते हैं, पहले एच निकालते हैं यानी कि कर्ण, तो कर्ण निकालने के यहाँ कोई मतलब नहीं है, टेन सी के अकॉर्डिंग देख लो, ठीक है। पी बाई बी आपको पता है, बस सीधा वैल्यू रख दो, आंसर मिल गया। अगला क्वेश्चन देखो, question number six, two tan thirty upon में one plus tan square thirty degree is equal to.
हिंदी में सेम क्वेश्चन है, मान निकालना है। सॉल्यूशन देखो, आंसर सिक्स क्वेश्चन यहाँ पर लिखा गया, टू पे टू, टेन थर्टी की वैल्यू वन अपॉन में रूट थ्री रख दिया, बटे लगा दो, नीचे आ जाओ, वन पे one, tan thirty, one upon root three square है तो स्क्वायर लगा दो। ठीक है, आगे सॉल्व करोगे ऊपर आ जाएगा दो बटे रूट तीन, बटे लगा दो, नीचे सॉल्व करोगे तो आएगा एक प्लस एक बटे में रूट तीन का स्क्वायर करोगे तो एक बटे तीन आएगा। ठीक है, यहाँ पर लिखा गया। आगे सॉल्व करो, ऊपर के सेम लिखो, इसे सॉल्व करोगे वन प्लस वन अपॉन में थ्री बाई वन लगाओ, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, थ्री वन जा थ्री प्लस वन वन जा वन अपॉन में थ्री वन जा थ्री, आ गया फोर अपॉन में थ्री, डायरेक्ट यहाँ पर लिखा गया। ठीक है, आगे बढ़ो। अब आगे सॉल्व करोगे तो ऊपर का नंबर सेम यहाँ पर लिखा गया, ये डिवाइड मल्टीप्लाई में चेंज होगा और ये नीचे वाला फ्रैक्शन पलट जाएगा, थ्री अपॉन फोर हो जाएगा, लिखा गया। दो से कट करो, दो एकम दो, दो दूना चार, ऊपर आ गया तीन, नीचे आएगा दो रूट तीन यहाँ पर लिखा गया। ठीक है, अब ध्यान से देखो, ये आ गया। अब हर का परिमेयकरण करेंगे, नीचे क्या रूट में नंबर है तो रूट थ्री से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे, ऊपर सॉल्व करोगे थ्री रूट थ्री आ जाएगा, नीचे टू थ्री थ्री का पेयर बनेगा, केवल थ्री निकलेगा। अब आगे सॉल्व करो, थ्री से थ्री कट हो गया। ठीक है, रूट थ्री अपॉन में टू मिल जाएगा, जो कि साइन साठ का मान है, यानी कि ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्लियर है, यहाँ पर आपका ऑप्शन ए राइट होगा। रूट थ्री अपॉन टू में हमें वैल्यू चेक करना है, साइन कॉस से किस में है, साइन साठ ऑप्शन में है, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन सेवन, यदि दो साइन ए बराबर एक तब टेन ए का मान ज्ञात कीजिए। इंग्लिश में if two sine A equal to one then find the value of tan A. Solution, answer seven, two sine A equal to one दिया है, साइन ए टू इधर आएगा डिवाइड में हो जाएगा, वन अपॉन टू हो जाएगा, sine A equal to one upon two, sine thirty की वैल्यू होती है। क्लियर है, तो यहाँ पर हम साइन थर्टी लिख सकते हैं, तो साइन से साइन कट हो गया, ए मिलेगा आपको थर्टी। ये चीज़ ध्यान में रखना, साइन से साइन कट हो जाएगा, ए पता चल गया। अब हमें टेन ए निकालना है, तो टेन ए पर हम रख सकते हैं थर्टी, तो put A equal to thirty, English में लिखो, हिंदी में ए बराबर तीस रखने पर टेन तीस की वैल्यू होती है वन अपॉन में रूट थ्री, यही आपका आंसर हो गया। ओके, अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन नंबर एट, इवेलुएट, ये क्वेश्चन है, हमें सॉल्व करना है। हिंदी में भी सेम, ज्ञात कीजिए, इसका मान निकालना है। Solution, answer number eight, question यहाँ पर लिखा गया। अब यहाँ पर भी आपको केवल वैल्यू पता होनी चाहिए, सवाल आसानी से सॉल्व कर लोगे। तो वैल्यू रटो मत, वीडियो आप देख लो, सेपरेट बनी हुई है, एक ही बार में ट्रिक समझ जाओगे। अब आंसर पे आ जाओ, एक बटे दो लिखा गया, साइन तीस की वैल्यू एक बटे दो रखा, कॉस तीस की रूट तीन बटे दो, प्लस पे प्लस लगा दिया, तीन बटे दो लिखा, साइन साठ रूट तीन बटे दो होता है, कॉस साठ एक बटे दो होता है, लिख दिया गुणे के निशान के साथ, प्लस पे प्लस, टेन पैंतालीस एक गुणे कॉट पैंतालीस एक, इनकी वैल्यू रख दी गई है। पहले इसे सॉल्व करो, ऊपर रूट तीन आएगा, नीचे दो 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 का मल्टीप्लाई करो आठ आ जाएगा। अब इसे सॉल्व करो, प्लस का निशान लगा दो, ऊपर तीन रूट तीन आएगा, नीचे दो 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 का मल्टीप्लाई करो आठ आएगा, इधर एक आ जाएगा, ठीक है। आगे सॉल्व करो, बट एक लगाओ, एल सी एम निकाल लो, आठ आ जाएगा, ठीक है। अब एल सी एम में इससे डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, एक, तो एक का ऊपर मल्टीप्लाई होगा रूट तीन से, रूट तीन ही आएगा। इधर भी एट से एल सी एम में डिवाइड करोगे तो एक आएगा, ऊपर एक से मल्टीप्लाई करोगे सेम आएगा वही। अब इधर एक से डिवाइड करो एल सी एम में, आठ बार जाएगा तो ऊपर एक का आठ से मल्टीप्लाई करोगे आठ आएगा, ठीक है। ऊपर का सॉल्व करोगे one root three, three root three, four root three हो गया, प्लस एट अपॉन में एट, ठीक है। आगे सॉल्व करोगे तो यहाँ पर हम फोर से कट कर देते हैं, फोर टू ज़ा एट, ऊपर दोनों टर्म कट होनी चाहिए, ध्यान रखना। तो फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, यानी कि वन का मतलब रूट थ्री आ गया और इधर आ गया टू अपॉन में टू, ये मिल जाएगा आपको आंसर, ठीक है। एक चीज़ ध्यान में रखना है, यहाँ पर कभी भी आप अगर कट कर रहे हो तो ऊपर जितनी टर्म है सब में कट होना चाहिए, अन्यथा कट नहीं कर सकते हो। कहीं आप इस टर्म को कट करो, ये कट ना हो तो गलत हो जाएगा। दोनों पद जितने भी होंगे दो तीन सब कट होने चाहिए उसी नंबर से, ठीक है। तो जितने पद होंगे, दो हों तीन हों, जिस नंबर से कट करोगे उसका टेबल सब में जाना चाहिए, यानी सभी नंबर कट होने चाहिए। तो फोर से कट करोगे ये टू आएगा, ये फोर से फोर कट हो जाएगा, ये भी टू आएगा, तो बचेगा root three plus two upon में टू, ये आंसर मिलेगा, ठीक है, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन देखो, question number nine. Question nine सिद्ध कीजिए, इसे हमें प्रूव करना है, इंग्लिश में प्रूव that question है। सॉल्यूशन देखो, आंसर नंबर नाइन क्वेश्चन लिखा गया। सबसे पहले हम from left hand side, left hand side से सॉल्व करेंगे, इस साइड से, ठीक है। तो ध्यान से देखो, कोसक ए ये इक्वल होता है वन अपॉन साइन ए के, तो इसकी जगह हम वन अपॉन साइन ए लिखेंगे, माइनस है तो माइनस लगाओ। Cot A, cot A equal होता है कोस ए अपॉन में साइन ए के, तो इसकी जगह हम ये लिख देंगे, ठीक है। स्क्वायर पर स्क्वायर लगा दो। आगे इन दोनों का एल सी एम सेम आएगा, साइन ए, ऊपर क्या आ जाएगा एक माइनस कोस ए, स्क्वायर लगा दो सेम, ठीक है। आगे सॉल्व करो, अब आगे सॉल्व करोगे तो ऊपर एक माइनस कोस ए का होल स्क्वायर कर सकते हैं, नीचे साइन स्क्वायर ए कर सकते हैं, ठीक है, स्क्वायर इसके साथ लग जाएगा। आगे सॉल्व करोगे तो ऊपर सेम लिखा गया, साइन स्क्वायर ए इक्वल होता है बच्चों एक माइनस कोस स्क्वायर ए के, तो साइन स्क्वायर ए हटाकर आप एक माइनस कोस स्क्वायर ए रख दो यहाँ पर, ठीक है, इसीलिए ऐसा किया गया। आगे सॉल्व करोगे तो ऊपर एक माइनस कोस ए स्क्वायर है, तो इसको हम लिख सकते हैं डबल टाइम, एक माइनस कोस ए एक माइनस कोस ए, क्योंकि यहाँ पर स्क्वायर है, ठीक है, डबल टाइम लिख सकते हैं। नीचे एक माइनस कोस स्क्वायर ए, तो यहाँ पर A square minus B square जो कि इक्वल होता है एक ब्रैकेट में ए प्लस बी, दूसरे में ए माइनस बी। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं एक ब्रैकेट में एक माइनस कोस ए, दूसरे में एक प्लस कोस ए, ठीक है, इस आइडेंटिटी के अकॉर्डिंग। अब इसके बाद में ध्यान से देखो, एक माइनस कोस ए से एक माइनस कोस ए कट हो गया, ऊपर बचा एक माइनस कोस ए, नीचे एक प्लस कोस ए, जो कि राइट हैंड साइड के इक्वल है। और क्वेश्चन आप देख सकते हो राइट हैंड साइड पर आपका सेम यही लिखा है जो लेफ्ट हैंड साइड पर आया, एक माइनस कोस ए अपॉन में एक प्लस कोस ए, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसा लिख देंगे, प्रूव्ड हो गया, यानी कि इति सिद्धम। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखो, कहीं पर डाउट होगा बता देना। Question number ten, if four tan equal to three then find the value of. Hindi में क्वेश्चन देखो लास्ट है, यदि चार टेन ए बराबर तीन है तो मान ज्ञात करना है। सॉल्यूशन देखो, आंसर टेन दिया है four tan A equal to three, तो टेन ए फोर इधर आएगा डिवाइड में, और टेन का फॉर्मूला होता है P by B, perpendicular by base, यानी कि लंब बटे आधार। एक ट्रायंगल बना लो, लंब पता है यानी पी, आधार पता है यानी कि बी। क्लियर है। एच निकाल लेंगे तो डायरेक्ट एच का फॉर्मूला अप्लाई करो, इंग्लिश वाले लिखेंगे रूट में P square plus B square, Hindi वाले लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। वैल्यू रखो पी पर बी पर, इनकी वैल्यू फटाफट रख दो, कितना मिलेगा आपको फाइव। क्लियर है, फाइव मिल गया, यानी कि एच आ गया आपका फाइव, कर्ण फाइव आ गया, ठीक है। अब आगे देखो ध्यान से, हमको ये निकालना है, तो यहाँ पर साइन साइन कोस कोस, तो साइन कोस की वैल्यू पहले अलग निकाल लो। तो साइन ए होता है लंब बटे कर्ण, यानी कि पी बाई एच, पी आपका थ्री है, एच आ गया फाइव, थ्री अपॉन में फाइव। कोस ए निकालेंगे, आधार बटे कर्ण होता है यानी कि बी बाई एच, तो बी आपका फोर है, एच आपका फाइव है, फोर अपॉन में फाइव। इधर वैल्यू मैंने सीपरेट निकाल दिया है ताकि आपको बार बार यहाँ देखना ना पड़े। ओके, आगे आ जाओ। आप इस फॉर्मूले की भी वैल्यू आप ट्रिक से याद कर सकते हो, सीपरेट मैंने बना रखा है, ठीक है, चैनल पर विजिट करो। इसकी वैल्यू रखो, फोर पे फोर रखा, साइन ए, यहाँ से देखो sine A three upon five minus cos A, cos A आपका फोर अपॉन फाइव लिखा, प्लस एक, नीचे भी सेम रख दो वैल्यू, फोर पे four sine A three upon five plus cos A four upon five minus one, यहाँ से वैल्यू देख लेना। ओके, आगे सॉल्व करो, ऊपर सॉल्व करो इसको, तो ये बारह बटे पाँच हो गया, माइनस चार बटे पाँच प्लस एक, नीचे सॉल्व करोगे चार तीन बारह बटे पाँच प्लस चार बटे पाँच माइनस एक, ऊपर का सॉल्व करोगे ध्यान से देखो, लिखा यहाँ पर बारह बटे पाँच माइनस चार बटे पाँच प्लस एक बटे एक लगा लो। नीचे का एल सी एम निकालोगे पाँच आएगा, पाँच के टेबल में पाँच एक पे आएगा तो ऊपर बारह एकम बारह हो जाएगा, माइनस पाँच के टेबल में पाँच एक पे आएगा, चार एकम चार, फिर प्लस एक के टेबल में पाँच पाँच पे जाएगा तो एक का ऊपर पाँच से गुणा होगा पाँच आएगा। सॉल्व करोगे आगे तो यहाँ पर आगे ये लिखा गया पहले, ठीक है ना, सेम ऊपर नीचे सेम आएगा, केवल निशान का ध्यान रखते हुए लगा दो, ठीक है। नीचे भी सेम ऐसे लिखा गया, इसको सॉल्व करोगे वही आएगा, केवल यहाँ माइनस प्लस का ध्यान रखते हुए ऐसे लगा दो जैसे यहाँ पर निशान है। आगे सॉल्व करो, ऊपर बारह पाँच सत्रह में से चार जाएगा तेरह बटे पाँच आ जाएगा, नीचे बारह चार सोलह में से पाँच जाएगा ग्यारह बटे पाँच आ जाएगा। आगे तेरह बटे पाँच यहाँ पर लिखा गया, ये डिवाइड मल्टीप्लाई में चेंज होगा, ये नंबर पलट जाएगा, पाँच बटे ग्यारह हो जाएगा, पाँच से पाँच कट गया, तेरह बटे ग्यारह मिल जाएगा आंसर आपको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन में ये आपका आंसर नंबर टेन हो जाएगा। इसी के साथ ये worksheet कंप्लीट है। कहीं पर कोई डाउट है कमेंट कर सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.